तो हेलो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है जनवरी में हम गर्भाशय के मुँह के कैंसर का अवेयरनेस प्रोग्राम करते हैं, अवेयरनेस फैलाते हैं। तो उसी कंटिन्यूएशन में आज का टॉपिक है गर्भाशय के मुंह के कैंसर के लक्षण। तो पहला लक्षण है asymptomatic. Mostly patient of cervical cancers are asymptomatic, Pap smears are abnormal. तो उसी बेसिस पे हम उनका इलाज शुरू करते हैं। फिर दो मोस्ट कॉमन सिम्टम हैं मुंह के कैंसर, जो गर्भाशय का मुंह का कैंसर है उससे ब्लीडिंग होना या डिस्चार्ज होना। ये फाउल स्मेलिंग भी हो सकती है और नॉर्मल भी हो सकती है। इसके अलावा पेट में दर्द, कमर में दर्द, नीचे जांघ में सूजन, पेशाब या लेटरिन करने में पेशेंट को परेशानी, सांस फूलना, खांसी होना, हड्डियों में दर्द होना, और इसके अलावा ये कैंसर जहाँ जहाँ भी फैलेगा उस हिसाब से वहाँ पे Symptoms आएंगे। तो ये लास्ट वाले जो Symptoms होते हैं ये एडवांस स्टेज में होते हैं, लेकिन अर्ली स्टेज में पेशेंट जनरली ब्लीडिंग और डिस्चार्ज के साथ प्रेजेंट करता है। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है post coital bleeding. Post coital bleeding means patient जब इंटरकोर्स के बाद पेशेंट को ब्लीडिंग की कंप्लेंट होती है, that is more likely suggestive of cervical cancer. Thank you.